हेलो गाइस, सभी झारखंड साथियों का जोहार। तो आज तेईस मार्च है। आज के दिन हम लोग एक अहम फैसला लिए हैं, वो सरकार के खिलाफ, सरकार के बराबर बर्बरता एवं अपंगता के कारण, सरकार के गलत नीतियों के कारण। तो हम लोग जान ही चुके हैं कि ये सरकार नियुक्ति नहीं करवाना चाहती है। आप उदाहरण के दौरान समझिए, जैसे एक उदाहरण लेते हैं कि अगला साल जो पिछले वर्ष जो नीति बनाई थी, बताइए एक माँ का दो बेटे हैं, एक झारखंड से पढ़ रहे हैं, एक बिहार से पढ़ रहे हैं, और एक बिहार से मैट्रिक आईए किया है, एक झारखंड से किया है। तो क्या जो बिहार से मैट्रिक आईए किया है उसको झारखंड में आप एंट्री नहीं दीजिएगा, झारखंड में फॉर्म फिलअप करने के लिए नहीं दीजिएगा? तो इस यह किस तरह का नीति है? ये तो ऑटोमेटिक है कि ये अगर सुप्रीम कोर्ट या तो हाई कोर्ट जाएगा तो ये ऑटोमेटिक है कि रद्द हो जाएगा। और अबर क्या किए हैं, जिलावार रोस्टर आरक्षण निकाले हैं। अ, कुछ ऐसे जिला हैं, चार पांच जिला, जहां पे ओबीसी का एक भी परसेंट आरक्षण नहीं दिया गया है। तो आप ही बताइए, क्या उस पांच जिला में, जिस पांच जिला में आप ओबीसी का आरक्षण नहीं दिया, क्या वो ओबीसी क्या मुस्लिम ये आदिवासी में कन्वर्ट हो गए? क्या चीज़ में कन्वर्ट हो गए? वहाँ आदिवा ए वहाँ ओबीसी होगा या नहीं होगा? जाहिर सी बात है कि वहाँ भी कुछ मात्रा में ओबीसी होगा।